हेलो फ्रेंड्स, चलिए देखिए इस क्वेश्चन को करते हैं। Trigonometry का है, SSC CPO 2017 का ये क्वेश्चन है, ठीक है। Cos theta upon one plus sine theta, cos theta upon one minus sine theta, बीच में प्लस है, बराबर चार। तो थीटा की वैल्यू पूछ रहा है। देखिए कुछ भी नहीं है, सबसे पहले मैं इसमें एलसीएम ले लेता हूं, one minus sine square theta हो जाएगा, यानी देखो one, one plus sine theta, one minus sine theta, one minus sine square theta हो जाएगा, ठीक है। ये देखो one minus sine square theta, ठीक है। अब देखो वन प्लस साइन थीटा, इसमें भाग लगाऊंगा तो वन माइनस साइन थीटा बचेगा, तो वन माइनस साइन थीटा को कॉस थीटा से गुणा कर दो, cos theta one minus sine theta plus cos theta इससे भी गुणा होगा, इधर वाला गुणा होगा ना, वन प्लस साइन थीटा से गुणा हो जाएगा, बराबर में चार दे रखा है, ठीक है। ये एलसीएम समझ में आया कि नहीं आया? A minus B, A minus B, A plus B गुणा करूंगा तो A square minus B square आ जाएगा। ये देखो A square minus B square, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको कॉस को गुणा करो, cos theta minus sine theta cos theta plus cos theta, ये हो जाएगा sine theta cos theta plus में sine theta cos theta upon one minus sine square theta. इसकी जगह मैं कॉस स्क्वायर थीटा लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं, तो मैंने लिख दिया cos square theta is equal to four. Theta की वैल्यू पूछ रहा है, देखो क्या होगा, साइन थीटा कॉस थीटा से साइन थीटा कॉस थीटा चलता बना, माइनस प्लस, ये कॉस थीटा है, ये कॉस थीटा है, टू कॉस थीटा हो जाएगा अपॉन ये कॉस स्क्वायर थीटा है, बराबर में चार है, तो एक कॉस से एक कॉस कट गया, ये दो से दो बार कट गया, तो बचा क्या भैया, ये बच गया वन अपॉन कॉस बराबर दो। तो मैं लिख सकता हूं कॉस बराबर वन अपॉन टू, ठीक है, लिख सकता हूं। इधर देखो कॉस थीटा बराबर वन बाय टू, तो इधर देखो क्या हो गया, कॉस थीटा बराबर, अब कॉस के अंदर एक बटा दो कब आता है, तीस में आता है, साठ पे आता है, साठ पे आता है, तो कॉस साठ पे आता है, कॉस से कॉस कट गया, थीटा की वैल्यू आ गई साठ डिग्री। यानी कहने का मतलब है कि कॉस के अंदर एक बटा दो कब आता है, साठ डिग्री पे आता है। इस SSC CPO 2017 का क्वेश्चन है, Trigonometry का है। कॉट थीटा बराबर है अंडर रूट ग्यारह, cosec square theta plus sec square theta upon cosec square theta minus sec square theta की वैल्यू पूछ रहा है। कुछ भी नहीं है, कॉट थीटा को अपन बाद में देखेंगे, पहले इसको थोड़ा सॉल्व करो। इसको मैं यहां लाके थोड़ा सॉल्व करता हूं। इसमें से मैं क्या कॉमन लूं कि कॉट बन जाए, तो देखो मैं क्या कर रहा हूं कि कॉसेक स्क्वायर थीटा को common, sorry sec square theta को कॉमन लेने की कोशिश करता हूं। देखो मैं कैसा क्या कर रहा हूं कि सेक स्क्वायर थीटा को अगर मैं कॉमन लूंगा तो यहां क्या बचेगा, cosec square theta upon sec square theta plus one बन जाएगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? ठीक है, बन गया। और अपॉन में भी मैं इसमें से सेक स्क्वायर थीटा को कॉमन ले रहा हूं, ले लिया, क्या बचेगा अंदर, cosec square theta upon sec square theta minus one. ठीक है, sec square theta sec square theta cut गया। अब देखो ये क्या होता है, कॉस, कॉसेक क्या होता है, मैं यहां साइड में सॉल्व कर रहा हूं इसको। देखो कॉसेक होता है वन अपॉन साइन और नीचे सेक है, सेक होता है वन अपॉन कॉस। तो देखो ये क्या हो गया कि सीधा होकर ये कॉस अपॉन साइन ही बन गया, और कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट होता है, ठीक है, इसलिए मैंने कॉमन लिया था सेक स्क्वायर को। तो ये कॉसेक अपॉन सेक हो गया कॉट। कैसे हुआ, वन अपॉन साइन और वन अपॉन कॉस, कॉस ऊपर चला जाएगा, one upon oh sorry cot theta बन जाएगा। तो इसकी जगह मैं लिख सकता हूं कॉट स्क्वायर थीटा, इसको रब कर दूं, इसको हटा देता हूं, है ना। मैंने ये साइड में क्या बताया आपको मैंने अभी कि मैंने कॉमन लिया ना, तो कॉमन किस लिए लिया कि cos theta cosec theta upon sec theta जो है ना उसको सही करूंगा ना मैं तो कॉट थीटा बच जाएगा। तो क्या बन गया देखो, cot square theta plus one upon cot square theta minus one. तो कॉट थीटा की वैल्यू पड़ी है अंडर रूट ग्यारह का square plus one upon root ग्यारह का स्क्वायर माइनस वन। तो क्या हो गया, ग्यारह और एक बारह, बारह और ग्यारह में से एक गया तो दस, दस सॉरी दस है ना, ये कितना हो जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फाइव जा टेन। तो आंसर क्या आ गया, छह बट्टा पांच आ गया। CPO में पूछा गया, देख लो आप कितना आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है बस कि सेक स्क्वायर थीटा को मैं इस प्रकार कॉमन ले रहा हूं कि कॉस अपॉन ये सॉरी कॉसेक अपॉन सेक है ना वो कॉट बन जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह की मजेदार वीडियोस के लिए आप इस चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। Thank you so much.